असबार दिस्मा की सियासी आभूल इधाय भाई रामेद यादो जी उनके साहजादे जितें यादो जो दिला पंचाई कद्धे चुने गए हैं मेरा दे मुत्रम शमीन को सरेडुकेट का है रामेद यादो जी रात भाई और महुतिवाली जी शोरा अधरा शायाद कभी और कभी तिनिया आज एक बाप का जनन दिन है एक बेटे की ताज़ोशी वो बाप जो अपने आखों से अपने बेटे की इज़त आवरू बढ़ते हुए देख लेता है वो भाग विशानी होता है लेकिन वो बेटा जो अपने बाप की जिन्दगी में सूरज की तरह चमकने की कोशिश करता है वो सव भाग विशानी होता है परमपराएं इस तरह से मुन्तपिल होती है, ट्रांसपर होती है, रिवाइसें इस तरह से तब्दील होती है कि हर पुराणी नसल नई नसल के लिए कुछ आदर्ष छोड़ जाती है, और नई नसल उन आदर्षों की रोशनी में अपनी जिन्दगी दुदारती है आज वही कुछ हो रहा है कि बाप का जनन दिन है और बेटे की ताज़गोशी का दिन है यानि बाप ने बेटे को फलंदियों पर देख लिया है और बेटे ने ये देख लिया कि एक लाइख बाप, एक आपिश बाप कैसा हुआ करता है और बाप का इर्सान सारी नमर नहीं दूना जा सकता है अब ये जिते में यादों के दूबी है कि वह अपने बाप का कितना एर्सान मानते हैं उनके बाप ने तो जितना बना सकते थे वो अतना उने बना दिया है मेरे ये जूमले इनी दोनों के लिए नहीं है यहां जितने बाप बैठे हैं उन सब के लिए है कि उनकी जिम्मेदारी है कि अपने बेटे को एक रोशन मुस्तक्विल एक मुझ्वल खविश्ची दीजिए और जितने बेटे यहां बेटे हैं उन से भिम्जे ये कहना है कि अपने बाप का ताहयाद साधी जिन्दगी एहसान मालिये उनके आतर्शों पर चैनुए की कोशिश कीजिए ये रिवायत और परंपरा अगर धनी रही तो इंसानियत बहुत ही चमकदार रास्तों से वो करके मैं दोनों को बढ़ाई दे रहा हूं मुबारबाद दे रहा हूं रामपा यादों जी को उनके जनन्दिंटी और उनके बेटें को ताज कोशी की कि आज उनके सर पर एक बहुत जिम्मेदानियों का ताज रखा गया है वो इस ताज की आब उनके रखेंगे मैं इस से हट करके ये बता दू कि बरसों से मैं यहां आता हूँ यहां हमेशा कभी संबेलन और मुशारा एतनी इस्थत और इतने एकराम के साथ सुना जाता है कि हम लोग बाहर जाकर के भी ये बयान करते हैं कि हम विस्वा मुशारा पढ़ के आये हुए है गुलों पे लिखती हुई ला इलाह इल्लाः पहाडियों से उतरती अजान की खुश्वूर वियोगी होगा पहला कहीं आह से उपजा होगा गां उमर कर आँखों से चुचाप पही होगी करता है यान ये है हिंदोस्तान एक तरफ हिंदी है एक तरफ उर्दू है दोनों आखे है जिस तरह से दोनों आखे है बरापर रोशन की तरह से इस हिंदोस्तान में हिंदी और उर्दू दोनों दवामें आखों की तरह रोशन है ये हिंदोस्तान है जहां ताजम है और फुतुभुमिनार की जतनी अहिमियत है अजन्ता और एलोरा की भी उतनी ही अहिमियत है यहां गंगा की पार्थी की कभी एकराम है जम्ना की गोशित की कभी इस्जत है यहां पर मीर और आलिव कभी एकराम है कभी और मीरा करने सम्मान है ये हैं हिंदोस्तान, हम इसी हंदोस्तान को बनाना चाहते हैं कि ना तेरा है ना मेरा है, ये हंदोस्तान सबका है उद्धरताग सिंग की ये चार पंतियां, जो मुलाइम सिंग साहब के गुरू है कि ना तेरा है ना मेरा है, ये हंदोस्तान सबका है नहीं समझी गई ये बात तो नुपसान सब्का है जो इसमें मिल गई नदियां वो दिखलाई नहीं देती महा सागर बनाने में मगर इसान सब्का है ये मुल्क जो आए मिल गई करके इसको सबने बनाया है इसकी तख्जीब इसकी संद्किति और इसकी सब्धिता का तिहसान मानना और उसमें रच बस जाना उसकी उश्पू को मच्सूस करना ये हमारी और आपकी दिम्मेदारी है और एक मिला जुला रिंडुस्तान जो तख्जीबों का संगम हो नदियों का संगम को यहां हाई ही लेकिन ये कभी सम्मेलन और मुशारे दर असले सब्धिताओं का संगम है तख्जीबों का संगम है और याद रखिए तख्जीबएं सब्धिताएं दुनिया में कभी ने टकराती हैं, जब टकराती हैं, तो वो शते टकराती हैं, इंसान के अंदर का जंगरी बन टकराता है, आईए हम मुखज़त बनने की कोशिश करें, सब्रों सुसंस्कित बनने की कोशिश करें, यह मुशारा हमें आईसी ही सब्वेता और तर्दीर की तरफ ले चलता है, इन बेटे जिदे नियादों जी को बढ़ाई तो मुबारबाद अब आए इस सम्मेलन और मिशायरे को हम चाहते हैं कि एक फूरत कौमी जीद से इसको इसकी शुगात की जाए ताकि वतन की मुभवत जिसके लिए ये कहा जाता है कि वतन की रेत मुझे एडियां रगडने दे वतन की रेत मुझे एडियां रगडने दे मुझे यकीन है पानी यही से लिएगा तो आईए उस वतन की मिश्ची की कुश्पू को गीत बनाया है मुझे जो इंटरनेशनल नेवर फेमिटी शायरा है मैं चाहता हूँ कि एक फ़ूमी पीश से वो इसको सम्मिलन मुशायरे का आद दे बाद मुझे जब उनकाम आएगा तो फिर मैं उसे उदाविश कर दोगा शबीना साहाँ का तश्रीव लिए अदिया जी नेए जोडिया जी मेरे बहती कुहत्रम करांखरमा श्रीप बासर सःभार अदेशनल का इस पर मेरे मुझे बहती कुहत्रम रहन भाई, एंगल भाई, हमेरे सभी कभी और हमेरे सभी शायद, मेरे जिम्मेदारी और मुझे हुग मेरा है कि मैं कौमी कराना आप सब की खिमत में पेश करूँ, आप की जिम्मेदारी ये बंती है आप, यहां पुरा ही गुस्तान मौजूद है, और मुझे फर्फ है, उसी अकीदत से, उसी मुहपत से, इस गीद में शरीप हो, अपनी मुहपतें और अपनी दौाएं, एक बार मुझे सारे वखें पर अपनी तानियों से जा सकते में तक कि मैं वो भूने तरह ना, जिसके मिए मुझे दुख मिला है इस वख कि मुझे क्या पाढ़ना चाहिए, तो मैं वो पेश करूँ, शरीप करती हो, आपकी आवाज बनकर आपकी शिर्मत में शर्पत में हाजिपू, सोरे भाय नहिए, भाय हमारे सभी महमाना, इंका हो। आप सब की तबज्यों पेश करती हो। मेरे बतन के जैसा मेरे बतन के जैसा कोई बतन नहीं है मेरे बतन के जैसा कोई बतन नहीं है ये चाद से भी प्यारा तारों से भी हसी है मेरे बतन के जैसा कोई बतन नहीं है अफसुस कि आप सब इस तरह से खामशोगा है जैसे मैं कोई दोई पर्णने के लिए आद इना जैसा जिन्दा दिनो कर सुरिये और आये के मैं एक लिए पर्णती हूँ और आज़र के जगह देखतेगा आप सब क्या आवाद आप सब का हूँ पेश्ट कर दोई हिंदुस्तान हमारा है यहीं चियेंगे यहीं मलेंगे यहीं चियेंगे यहीं मरेंगे यह पेदान हमारा है हिंदुस्तान हमारा है यहीं हिंदुस्तान हमारा है आप शरीक हुए एक अच्छत की मुझे द्वाइं में आपने मेरा हुस्रा बहाया बहुत अच्छा लगा आए बन पेश करती है मुलाजर कीजिए का देखिएगा के चाहे अमन के दुश्मन फिर से घर घर आग लगाएं चाहे शहरों शहरों जाकर फिर वो खूल बहाएं चाहे अमन के दुश्मन फिर से घर घर आग लगाएं चाहे शहरों शहरों जाकर फिर वो खूल बहाएं गतारों के आगे जाकर हाथ नहीं चोड़ेंगे सब करेंगे सबरकतावन कभी नहीं चोड़ेंगे करता है अल्लाहिकादद ये इमान हमारा है करता है हिंदुस्तान हमारा है हिंदुस्तान हमारा है हिंदुस्तान हमारा है हिंदुस्तान हमारा है हमें गर्व है यहां यारोजी कशीर फर्मा है इनकी द्वाई और इनकी शेक्त चाहती हुए हमें गर्व है, हमें वक्ष है कि हम इंदुस्तानी है अगर मैं एक सच्चा बन्द आपकी जिनमा में पेश करती हूँ कि यहां बैटा हुआ है कि शक्त मुझे अपनी द्माव से भादे कि जिन लोगों को भी जाना था जिन लोगों को भी जाना था चले गए वो कराची हमको नाज़ा इस धर्ती पर अपनी है ये धर्ती जिन लोगों को ही जाना था चले गए वो कराची हमको नाज़ा इस धर्ती पर अपनी है दे धर्ती इस धर्ती के सब फूलों में नहूं बुजर्गों का ही सहराओं में ज़्प पसीना अपने पुर्खों का ही हिस्तान हमारा है हिंदुस्तान हमारा है हिंदुस्तान हमारा है आप सबी की फूसी पर जो चाहती हूं मुलाज़ा कीजिएगा देखिएगा के मुल्क से अपने प्यार करो इसलाम यही कहता है मुल्क से अपने प्यार करो इसलाम यही कहता है अपने रगों में दोड़ने बारा खून भी पाकिजा है अपने खून से भारत की तस्वीर सजा देंगे हूं अपने देश की खादिर अपनी चाहां लुटा देंगे हूं जिसने हमें यह सबक दिया है वो परवान हमारा है हिंदुस्तान हमारा है हिंदुस्तान हां आया है अपसब का होंगा इसलाम यहीं कहता है अपनी रगों में दोड़ने बाला खून भी पाकिजा है अपने पून से भारत की तस्वेश सजा देंगे हूँ अपने देश की खातिर अपनी चार उता देंगे हूँ जिसने हमें इस अब खुदिया है वो पर्वान हमारा है हिंदुस्तान हमारा है एक बन पेश करती हूँ अपने सजी में दुस्तान के दौई या एक बन आपके सिस्यूवत् me पेश करना चाहती हूँ के आचना आये अब मंदिर पे आधना मस्जिद तूपे अबना जबे सिंदूर किसी का अबना कहीं हम भूपे के आचना आये अब मंदिर पे आधना मस्जिद तूपे अबना जबे सिंदूर किसी का अबना कहीं हम भूपे सारे पूर जाए चेहरों पर रंग खुशी का अच्छाए प्यार्टे खुश्बू फेले अर नफरत को मोता जाए जटाए भारत फिर जंनत बन जाए यह अरमान हमारा है एंदुस्तान हमारा है कर दूस्तान हमारा है I mean 시 अनकरा मारा है झाल ट aisle